Hello friends, welcome to Soumens Tech. दोस्तों आज हम लोग fast card बनाएंगे। दोस्तों जितने भी मॉस्किटो किलर fast card आते हैं वो आसानी से आप अपने घर में बना सकते हैं। तो fast card बनाने के लिए हमको एक पेपर चाहिए। पेपर को हम साइज़ में काट लेंगे। जैसे ये एक पेपर है, किसी भी कलर का आप ले सकते हैं। तो इसको हम छोटे fast card के साइज़ में काट लेंगे। तो ऐसा हम काट लिए fast card के साइज़ में। ऐसा कोई भी पेपर आप यूज़ कर सकते हैं जिसमें लिक्विड खींच ले, ऐसा कोई भी पेपर। ग्लॉसी पेपर दोस्तों नहीं चलेगा। और आप ऐसा टिश्यू पेपर भी यूज़ कर सकते हैं। ऐसा टिश्यू पेपर से आप छोटा ऐसा पीस काट ले, इससे भी आपका fast card बन जाएगा। तो इसके ऊपर हमको एक लिक्विड देना है। तो हम लोग क्या देंगे, हम ऐसा कोई भी ब्रांड का जो मच्छर मारने का लिक्विड होता है इसको इसके ऊपर लगा देंगे। तो बहुत ही आसानी से fast card बन जाएगा। तो मैं आपको दिखाता हूँ ये कैसे होगा। देखिए आपको इसको खोलना पड़ेगा। मैंने इसको पहले से ही खोल लिया है। इसका कैप अलग रख देते हैं। और ये वाला जो पोर्शन है, यहाँ किसी भी नुकीली चीज़ से ऐसे आप इसको खींच के खोल सकते हैं, तो ये आपका खुल जाएगा। तो मैं इसको खोल के इसको यूज़ कर सकता हूँ। और आपको ज़रूरत पड़ेगा एक ब्रश का। आप कोई भी ब्रश ले सकते हैं, ऐसा कोई भी ब्रश से आपका काम बन जाएगा। थोड़ा ब्रश का जो ब्रिसल है ये मोटा होने से भी चल जाएगा। तो ब्रश लेके उसको आपको इसके अंदर डिप कर लेना है और लिक्विड ले लेना है और देखिए इसके ऊपर लगा देना है ऐसे। तो ये लिक्विड को अपने ऊपर खींच लेगा। तो ये हमारा टिश्यू पेपर fast card बन गया और इसको हम साइड में रखते हैं और इसके ऊपर भी हम वैसे ही लगा देंगे। देखिए ये संग संग सूख भी जाता है।
हमने इसके पूरा ऊपर इसको लगा दिया है और इसको ढक के रख देंगे। आपको इसको स्टोर करने के लिए एक प्लास्टिक पैकेट लगेगा। अभी मैं आपको ये fast card जला के दिखाऊंगा। इसको पहले थोड़ा सूखने देना है, उसके बाद इसको हमको यूज़ करना है। तो ये हम लोग fast card ले लिए जो हमने बनाए थे, तो इसका कोना हम जला दिए, तो ये धीरे धीरे आपका
जलता रहेगा।